हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग class 9 Pearson IIT foundation का एक चैप्टर जो कि Fluid Mechanics है, उस चैप्टर का थर्ड वीडियो हो गए। इसमें हम लोग Barometer, Simple Barometer को डिस्कस करेंगे, है ना। जैसे आपकी किताब है, आ, मैंने जहाँ तक पढ़ा दिया है उसके बाद Atmospheric Pressure तक पढ़ा दिया है। अब जो डिस्कशन होगा वो एग्जैक्टली ऐसे मैं यहाँ पे बोर्ड में कॉपी नहीं करूँगा, लेकिन बातें वही होंगी, मैं बाद में कंक्लूड कर दूंगा। आज जो पढ़ने वाले हैं वो है Measurement of Atmospheric Pressure, है ना। उसमें प्रॉपर्टीज़ ऑफ Barometric Liquid के बारे में गिवन है, लेकिन मैं पहले Barometer, जो Simple Barometer है जो टॉरिसेली के द्वारा दिया गया था, उसको डिस्कस करेंगे, है ना। उसको डिस्कस करने के बाद मरकरी ही क्यों इस्तेमाल किया गया, मरकरी के प्लेस में हम वाटर भी इस्तेमाल कर सकते थे या अल्कोहल इस्तेमाल कर सकते थे, क्यों नहीं किए, उन सब बातों पे डिस्कशन होंगी। या जो Simple Barometer है इसमें भी क्या-क्या कमियां हैं, इसमें क्या लिमिटेशन है, है ना, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और जो Barometer, बैरोमेट्रिक जो हाइट है, जिस हाइट, जिस कॉलम तक वो हाइट, जिस हाइट तक वो लिक्विड पहुंच पाती है ना, वो किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, factors affecting the barometric height, इन सारा, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। और Simple Barometer जो है उसका डिसएडवांटेजेस क्या है जो मैंने कहा, उस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन किताब में जैसी चीज़ें गिवन है वो हम बाद में कंक्लूड कर देंगे, पहले मैं जैसे बता रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम लोग Barometer क्या है, है ना, जो आपकी किताब में लिखा हुआ है Simple Barometer. क्या है Barometer? जैसे थर्मामीटर, थर्मोमीटर है या थर्मामीटर है ना <laughs> जैसे आपके पास रूलर है, रूलर क्या मेज़र करता है? रूलर आपके पास एक डिवाइस है, एक what ever the thing, वो जो चीज़ है वो क्या मेज़र करता है बताइए? वो लेंथ को मेज़र करता है। टाइम एक डिवाइस है जो क्या मेज़र करता है? टाइम को मेज़र करता है। उसी तरह से Barometer एक डिवाइस है हमारे पास, है ना, या एक सिस्टम माने, वो किसको मेज़र करता है? Atmospheric Pressure को। It is used to measure what? Atmospheric pressure. किसको मेजर करेगा Barometer? Atmospheric Pressure को। और Barometer के अंदर जो लिक्विड हम इस्तेमाल करेंगे that is called what? Barometric liquid. क्या बोलेंगे उसको? Barometric liquid. तो एक इंस्ट्रूमेंट है Barometer, है ना। Barometer is an instrument to measure atmospheric pressure. Okay, इसको दिया था एक्चुअली टॉरिसेली ने, है ना, इसको डिजाइन किया था टी ओ आर आई, मेरा स्पेलिंग अगर सही है, अगर गलत होगा तो ठीक कर लीजिएगा, T O double R I, है ना, R R I C E L L I, C E Torricelli, है ना, C E double L I, I think यही स्पेलिंग है, है ना। तो टॉरिसेली ने बैरोमेट्री, Barometer को डिजाइन किया था। What is barometer? Barometer एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम Atmospheric Pressure को मेजर करेंगे, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें आपको एक ट्यूब लेना होता है। क्या लेना होता है? और ये ट्यूब जो होगा एक तरफ ओपन होगा, इधर से हमारा क्लोज होगा, ठीक है। ये ट्यूब ऐसा होना चाहिए कि ट्रांसपेरेंट हो, तो आप खुद जाने ट्रांसपेरेंट ट्यूब किसका आप लेंगे, आपके पास जो अवेलेबल है वो ग्लास है, तो ये ग्लास ट्यूब है, है ना। इसका लेंथ सफिशिएंट होना चाहिए। अब ये क्या चीज़ है ये बाद में आपको समझ आएगा। ग्लास ट्यूब ये कैसा होना चाहिए, ऑफ सफिशिएंट लेंथ। मैं डिस्कस करने की कोशिश करूंगा इसको कि सफिशिएंट लेंथ क्या है, लेकिन ग्लास ट्यूब, ट्यूब का जो लेंथ होना चाहिए वो कैसा, सफिशिएंट होना चाहिए। एक्चुअली ग्लास ट्यूब होना कैसा चाहिए, ट्रांसपेरेंट। तो मैंने ग्लास लिया तो इस नाम, इसका नाम ग्लास ट्यूब हो गया, और लेंथ कैसा होना चाहिए, सफिशिएंट, मतलब इतनी जितनी ज़रूरत है। समझेंगे वो चीज़ क्या है, है ना। होता क्या है इसमें कि हम एक यहाँ पे एक कुछ लेते हैं, इसको रखने के लिए कंटेनर है ये, है ना, है ना। इसमें ऑलरेडी हमारे पास क्या है, कोई लिक्विड है, और हम बता दें आपको ये लिक्विड कौन है, ये लिक्विड आपको भी पता होगा, ये मरकरी है। क्या है ये, मरकरी। तो हम अपने सिचुएशन में क्या लेंगे, मरकरी। क्यों लेंगे वो तो डिस्कस करेंगे, है ना। तो ये यहाँ पे ऑलरेडी क्या है, मरकरी। मरकरी को हम एच जी लिखेंगे, है ना, हाइड्रार्जीरम। और इसमें क्या करेंगे, इसमें भी मरकरी हम पूरा डाल देंगे, ठीक है, पूरा मरकरी इसमें भी हम डाल देंगे। नहीं भी डालने से काम हो सकता है, लेकिन इससे आपको ज़्यादा फील आएगा। अब मरकरी डाल के हम अपने ये जो हमारी उंगली है इससे इसको दबा के या किसी और सिस्टम से इसको दबा के, है ना, रख देंगे। और उसके बाद इसको ऐसे प्लाट के, है ना, इसको ऐसे प्लाट के इसको यहाँ पे हम डाल देंगे, ठीक है। जब ऐसे डालेंगे तो क्या पता चला कि ये जो लिक्विड है किसका, मरकरी का, है ना, थोड़ा सा ये कहाँ आ जा रहा है, नीचे आ जा रहा है, ठीक है। तो ये इसके अंदर भी मरकरी है, तो मरकरी का जो कॉलम है पूरा भरा हुआ था, ये पूरा का पूरा भरा हुआ था, लेकिन जब इसको पलाट दिए तो यहाँ पे कुछ खाली हो गया। अब जब ये खाली हो रहा होगा तो ख़ुद सोचिए इसके अंदर तो हवा थी नहीं, जब ये नीचे आएगा, मतलब इसको पलाटने के बाद इसके लिक्विड्स जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो खाली होगा, यहाँ तो हवा भी नहीं है, क्योंकि ग्लास के थ्रू हवा तो इंटर नहीं कर सकता, ठीक है, ये बिल्कुल क्लोज्ड है। तो यहाँ जो क्रिएट हुआ इसको बोलते हैं वैक्यूम, और इस वैक्यूम बोलते क्या है, वैक्यूम है ये। और ये कैसा वैक्यूम है, इसका नाम रखा गया टॉरिसेलियन वैक्यूम। क्या, टॉरिसेलियन, अब स्पेलिंग देख लीजिएगा, ठीक है ना, टॉरिसेलियन वैक्यूम, ठीक है। तो देखिएगा आपकी किताब में कुछ शेप ऐसा टाइप का होगा, इस शेप पे अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, मैनिस्कस वगैरह वो बाद में डिस्कस होगा, अगर आपके सिलेबस में है आपकी किताब में तो मैं डिस्कस कर दूंगा, वरना ये एलेवेंथ की बात हो जाएगी फिर, ठीक है। इसको प्लाट के यहाँ पे रख दिया। अब क्या होगा, ये जो बाहर जो भी आप देख रहे हैं, जो भी Atmospheric Pressure होगा, यहाँ से ये एक्सपोज्ड है, तो यहाँ पे जो भी है ये कौन सा प्रेशर लग रहा है यहाँ पे, Atmospheric Pressure. कौन सा प्रेशर? तो जो लिक्विड इसमें है इसको ट्रफ कहते हैं, आई थिंक जब पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा, आप भी पढ़ सकते हैं, है ना। तो ये जो एक्सपोज्ड है ये किससे एक्सपोज्ड है, एटमॉस्फेयर से। नॉर्मली जो Atmospheric Pressure होता है उसका वैल्यू आपको पता होगा, इससे पहले आई थिंक मैंने बताया है, है ना। Atmospheric Pressure अगर हम देखें, अगर ये एक एटीएम है तो ये होता है one point zero one three into ten raise to the power of five newton per metre square, यही होता होगा, है ना, one point zero one five into ten raise to the power of five. चलिए यहीं तक लेते हैं हम लोग, या इसको हम पास्कल कहेंगे, है ना। अब बताइए, एक चीज़ आपने पढ़ी है कि अगर स्टैटिक फ्लूइड है, ये फ्लूइड है, एक लिक्विड है तो फ्लूइड है, है ना, तो हॉरिजॉन्टल लेवल में स्टैटिक अगर है, स्टैटिक का मतलब रुका हुआ है, तो हॉरिजॉन्टल लेवल में चाहे आप ये पॉइंट लें, चाहे ये पॉइंट लें या ये पॉइंट लें, तीनों पॉइंट्स का प्रेशर क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। इस पॉइंट को मैंने वन नाम दिया, इसको टू दिया, चाहो तो इसका नाम तीन दे दिया। तो ये जो फर्स्ट पॉइंट है ये एटमॉस्फेयर से एक्सपोज्ड है, मतलब ये जो प्रेशर होगा और Atmospheric Pressure दोनों आपस में बराबर होगा, और यही प्रेशर किसके बराबर होगा, सेकंड में प्रेशर के बराबर। आप बोलेंगे ऊपर तो लिक्विड है, लेकिन एक बात सोचें, यहाँ तो वैक्यूम है ना, यहाँ कुछ हाइट होगी, ये हाइट हमने मान लिया कितना हाइट है, ये एच हाइट। यहाँ जो वैक्यूम क्रिएट हुआ, यहाँ पे प्रेशर कितना होगा बताइए, जीरो, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मटेरियल नहीं है, कुछ है ही नहीं, तो कौन प्रेशर वहां पे लगाएगा। तो इस वैक्यूम में, मतलब वैक्यूम में प्रेशर कितना हो गया, जीरो। यहां से प्रेशर होना शुरू हुआ, तो ये सारा प्रेशर मिलके यहां जो आया सेकंड में P2, ये किसके बराबर हुआ, P1 के बराबर, और P1 किसके बराबर होगा, Atmospheric Pressure के बराबर। हॉरिजॉन्टल लेवल में अगर स्टैटिक फ्लूइड है तो प्रेशर क्या होगा, उस हॉरिजॉन्टल लेवल में, हॉरिजॉन्टल लेवल के हर एक पॉइंट्स पे, हर एक पॉइंट पे प्रेशर सेम होगा। दैट इज हम कह सकते हैं कि P1 और P2 आपस में बराबर होगा, और P1 किसके साथ है, मतलब P1 किसके बराबर होगा, P0 के बराबर। और जो P2 होगा वो कैसे निकलेगा, यहाँ का pressure plus rho G H पढ़ाया गया होगा, है ना।
पी टू क्या होगा बताइए, यहाँ का प्रेशर कितना है, जीरो प्लस कितना आना है, रो जी एच, ये फॉर्मूला पता है ना आपको, रो जी एच। रो क्या है, डेंसिटी ऑफ द फ्लूइड जो यहाँ पे है, और जी क्या है हमारा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और एच जितनी हाइट। तो इतनी हाइट के बाद बॉटम, इसके लिए यही बॉटम है अभी मान लो, इसको छोड़ो, यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद हमने कितनी हाइट अचीव की, एच हाइट, और यहाँ पे प्रेशर कितना है, जीरो, एक्स्ट्रा कितना होगा, रो जी एच। अगर यहाँ पे कुछ होता तो something plus rho g H होता है ना। तो ये जो zero plus rho g H, rho किसकी डेंसिटी, उस लिक्विड की डेंसिटी या उस फ्लूइड की density, g acceleration due to gravity, और एच क्या है हमारी हाइट। तो पी नॉट बराबर हमारा कितना आ गया, रो जी एच। और हमें पता है किसके बारे में, पी नॉट के बारे में। अगर हम पी नॉट की बात करें है ना, तो ये जो निकल के आएगा ये पी नॉट है ना, डेंसिटी किसका लेंगे, इस फ्लूइड का, इसकी डेंसिटी आपको पता होगा 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। वाटर की डेंसिटी कितनी होती है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, उससे 13.6 टाइम्स ज्यादा है। ये भी लिक्विड है और वाटर भी लिक्विड है। एक बात तो आपको समझ आ गई कि द डेंसिटी ऑफ हाइड्रार्जिरम या mercury is much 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 larger than water. और आपको पता होना चाहिए लिक्विड में, जहां तक मुझे पता है कि mercury is the densest liquid. Mercury क्या है बोलिए, एक डेंसेस्ट लिक्विड है। याद रहे मरकरी इज द, मैं लिक्विड की बात कर रहा हूं, डेंसेस्ट लिक्विड। और वाटर की डेंसिटी आपको पता होगी कितनी होती है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर की, उससे कितना गुना ज्यादा है, 13.6 टाइम ज्यादा, 13 गुना से भी ज्यादा। समझ रहे हैं? मतलब एक सेंटीमीटर क्यूब में अगर पानी 1 ग्राम रहेगा तो उसी एक सेंटीमीटर क्यूब जगह में मरकरी कितना रह सकता है, 13.6 ग्राम, बहुत हैवी है। तो यहाँ पे रो किसका इस्तेमाल करेंगे, 13.6। अगर इसको हम निकालें किसमें, आ, किसमें निकालें, किलोग्राम पर मीटर क्यूब में, तो 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये आप कन्वर्जन आना चाहिए। ग्राम को किलोग्राम में 1000 से डिवाइड करेंगे, सेंटीमीटर को मीटर में 100 से डिवाइड करेंगे, 3 बार ऐसा होगा, तो वो आपको आना चाहिए। आप याद रख लें, अगर नहीं आता है तो, कि ये 1000 से गुना करने के बाद ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब किसमें बदल जाएगा, किलोग्राम पर मीटर क्यूब में। तो पी नॉट कितना, पी नॉट क्या है हमारा, atmospheric pressure, but atmospheric pressure इतना आएगा, यहां से प्रूफ हो जाएगा। देखिए रो है कितना हमारा, रो है 13,600 और जी कितना है 10, और हाइट को हम ऑब्जर्व करेंगे, हाइट ऑब्जर्व करके पता चला है हाइट मिला कितना, 76 सेंटीमीटर। ये हमारा ऑब्जर्वेशन है, ये हम देख रहे हैं यहाँ पे, है ना। कैसे ऑब्जर्व करेंगे, यहाँ पे हम एक स्केल लगा देंगे, है ना, इसका जीरो लेवल है इस तरह से, बस यूं ही रफ कर रहा हूँ, ऐसा मत समझिए। यहाँ पे 76 सेंटीमीटर हमने ऑब्जर्व किया, तो क्या ऑब्जर्व किया, 76 सेंटीमीटर ऑब्जर्व किया है ना। सेंटीमीटर में लिए तो 100 से डिवाइड करेंगे तो मीटर में आ जाएगा। ये किलोग्राम पर मीटर क्यूब, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है ना, ये किसमें, किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ये कितना मीटर पर सेकंड, और ये क्या है हमारा मीटर, तो मीटर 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 स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो जो भी होगा, ये जो यूनिट आएगा हमारा, ये किसका आएगा, ये मैं अभी इस पर नहीं जा रहा हूँ, है ना। ये जो पी नॉट है सारे ऐसा यूनिट्स हैं, है ना, तो जो आएगा वो आंसर भी किस में आएगा हमारा, ऐसा यूनिट में, है ना। या किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसको ठीक से देखेंगे तो आएगा भी रिजल्ट, डोंट वरी, है ना। तो ये हमारा कितना था, ये किलोग्राम पर मीटर क्यूब और ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर और ये मीटर, एक मीटर एक मीटर हमारा कैंसिल हो गया। फिर मैं वही गलती किया, जाने दीजिए, ठीक है, देख लीजिएगा। तो एक्चुअली मैं कुछ और कर रहा था, ये क्यूब है और ये मीटर पर, एक मीटर यहाँ से कैंसिल करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन में एक या दो बचेगा यहाँ पे, है ना। मैं कैंसिल भी कर रहा हूँ, तो किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये क्या है हमारा न्यूटन हो जाएगा और ये नीचे मीटर स्क्वायर, समझ रहे हैं, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर क्या होगा, पास्कल। तो इसको सॉल्व करेंगे, ये दो जीरो हमारा दो जीरो कैंसिल हो गया, तो seventy six one thirty six into ten, इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो ये आएगा हमारा अप्रॉक्सीमेटली वन जीरो वन, आप मल्टीप्लाई करके देख लेंगे, ठीक है, वन जीरो वन एक दो तीन, इतना न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल कहें आप। तो जो पी नॉट आया, जो Atmospheric Pressure है, सी लेवल में बात हो रही है, किसमें बात हो रही है, सी लेवल में, मतलब अर्थ का जो सबसे नीचे वाला लेवल है वो सी लेवल कहलाता है। वहाँ पे हमने देखा, वहाँ पे हम जी का वैल्यू कितना लेते हैं, जी का वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली टेन मीटर पर, जी का वैल्यू एग्जैक्टली कितना लिया जाता है, वैसे ये भी एग्जैक्ट नहीं है, है ना, हम अप्रॉक्सीमेटली भी कितना लिए, दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, कहाँ पे, सी लेवल में, ठीक है। तो इस सब का भी ख्याल रखना है कहाँ से आया। वन पॉइंट जीरो वन एक दो तीन चार पाँच into ten raise to the power of five pascal, तो ये हमारा Atmospheric Pressure आ गया, कितना, one point zero one into ten raise to the power of five pascal. और यहाँ पे देखा जाए तो हाइट कितनी आई, सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर। ये तब जब ये Atmospheric Pressure नॉर्मल वाली बात करें तब, अगर हम पहाड़ों में चले जाएं, बहुत ऊंचाई में चले जाएं तो प्रेशर कम हो जाएगा। जब Atmospheric Pressure कम होगा, है ना, तो हाइट भी क्या हो जाएगी, कम। ये हाइट कब मिलेगी, जब नॉर्मल प्रेशर रहता है। नॉर्मल Atmospheric Pressure के केस में जो हाइट मिलती है वो कितनी मिलती है, सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर। मतलब हम कहेंगे कि जो हमारा कॉलम है लिक्विड का, ये सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर नीचे अगर आए वैक्यूम के सबसे नीचे, यहाँ मतलब इस वैक्यूम जहाँ पे ख़त्म होता है, यहाँ से जहाँ से लिक्विड शुरू होता है, यहाँ से सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर नीचे आए तो उस हॉरिजॉन्टल लेवल में वो जो पॉइंट है उस पॉइंट का में जो प्रेशर होगा वो किसके बराबर होगा, Atmospheric Pressure के बराबर होगा। मतलब हम कह सकते हैं कि जो 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी है इज इक्वल टू कितना हुआ हमारा पी नॉट, जो कि कितना आया 1.01 into ten raise to the power of 5 pascal. लेकिन ये इस केस में आया, अगर कभी ये 50 सेंटीमीटर ऑफ एच जी आ रहा है तो कुछ प्रेशर क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है। तो जो 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी है ये इसके बराबर है, किसके बराबर, 1.01 into ten to the power 5 pascal. इससे ज़्यादा होगा तो प्रॉब्लम आ जाएगा। मान लेते हैं कि 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी है और आपने ये 50 सेंटीमीटर का ही कॉलम लिया, मतलब ये जो ट्यूब लिया, तो प्रॉब्लम आ जाएगा ना। That will be called glass tube of insufficient length. उसमें क्या होगा उसमें डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो ये समझ गए हमने सफिशिएंट लेंथ क्यों लिखा है, ठीक है, समझ गए। तो ये सारी चीज़ें, तो ऑब्जर्वेशन से पता चला सी लेवल में कि हाइट कितना मिला, 76 सेंटीमीटर नॉर्मल Atmospheric Pressure में। ये चेंज भी हो सकता है अगर आप किसी हाइट में चले गए या कोई गड़बड़ी आ गई, प्रेशर चेंज हो ही सकता है। तो उस वक्त हो ज़रूरी नहीं है कि 76 सेंटीमीटर मिलेगा। अगर मान ले 50 सेंटीमीटर मिल रहा है, इसका मतलब प्रेशर घट गया है। अगर 20 सेंटीमीटर है तो प्रेशर और भी घट गया है। अलग बात है प्रेशर घटेगा तो आपको परेशानी होगी जाएंगे तो, लेकिन मुझे लगता है कि ये बातें आपको समझ आ गई, ठीक है। और ये जो लिक्विड है इसका इस्तेमाल हमने क्यों किया, इसमें कुछ कुछ बातें आपको समझ आ भी गई, आगे हम डिस्कस करेंगे अभी, है ना। इसको मिटा दूं, चलिए ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा मुझे उम्मीद है। Barometer क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम लोग Atmospheric Pressure को मेजर करते हैं। किसको मेजर करते हैं, Atmospheric Pressure को, है ना। चलिए, तो आप इसका ख्याल रखें कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है 76 centimetre of H G is equal to 1 ATM, इसका मतलब हाइट और प्रेशर ये बराबर नहीं हुआ। 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी कहने का मतलब ये है कि अगर कॉलम लें आप और 76 सेंटीमीटर नीचे आए उस वैक्यूम से, है ना, कितना नीचे आए, 76 सेंटीमीटर नीचे, तो उस पॉइंट में जितना प्रेशर होगा उतना ही प्रेशर होगा Atmospheric Pressure. अगर 50 सेंटीमीटर ऑफ एच जी होगा तो कुछ प्रेशर घट गया होगा, ठीक है। तो ये कभी मत सोच लें कि हाइट किसके बराबर है, प्रेशर के बराबर, नहीं, वहां पे बात कुछ और है, ये समझना पड़ेगा आपको। या हो सकता है जैसे मैं बोलूं 70 सेंटीमीटर ऑफ एच जी, क्या बोलूं, 70 सेंटीमीटर ऑफ एच जी, इसका मतलब ये है जो फार्मूला जो रो जी एच आया हमारा, तो रो तो हमारा उतना ही रहेगा 13,600 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, है ना, और जी कितना ले रहे हैं, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और हाइट अब कितना आ रहा है, 70 सेंटीमीटर। इसका मतलब जहां पे हम मेजर कर रहे हैं वहां प्रेशर कुछ कम हो गया होगा एकदम उसके बॉटम में, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, 13,600 सेंटीमीटर है तो 100 से डिवाइड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा मीटर, है ना। मैं 70 सेंटीमीटर की बात कर रहा हूँ, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, इसको मल्टीप्लाई करके जो रिजल्ट आएगा वो आएगा 95,200, थोड़ा सा कम हो गया।
ये होगा kilogram metre per second square into metre by metre cube, तो नीचे क्या बचेगा, metre square, one by metre square. ये न्यूटन है तो nine five two double zero newton per metre square, इसी को पास्कल कहते हैं। तो थोड़ा प्रेशर कम हो गया। ये ज़रूरी नहीं है कि जी सेम रहेगा, जी भी बदल सकता है, तो जी पर भी डिपेंड कर रहा है, रो बदल सकता है। मतलब अगर हम चाहें तो मरकरी हटा के क्या ले लें, अल्कोहल, लेकिन क्यों नहीं लेंगे उस पर भी डिस्कस करेंगे। अल्कोहल लेंगे तो अल्कोहल की जो डेंसिटी है वो कितनी है, 800 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अब आप खुद सोचिए, यहाँ है 13,600 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, इसकी वजह से 76 सेंटीमीटर आ रहा है हाइट, तो इसकी वजह से हाइट क्या हो जाएगी, बहुत बढ़ जाएगी, समझ रहे हैं ना। उसी तरह रो अगर हम वाटर भी ले सकते हैं तो वाटर की डेंसिटी कितनी होती है, 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। क्यों नहीं लेंगे इस पर भी डिस्कस करना है, ठीक है। तो आप ये समझ जाइए कि जो 70 सेंटीमीटर कभी हाइट बदल सकती है या जी बदल सकता है, रो बदल सकता है, समझ। रो कब बदलेगा, जब मटेरियल ही चेंज कर देंगे। हाँ, सॉलिड नहीं ले सकते, आपको क्या लेना पड़ेगा, लिक्विड। क्लियर है। अब सवाल है कि वाई मरकरी, क्या सवाल है बताइए, वाई मरकरी। तो एक सवाल जेन्युइन सवाल है आपका कि मरकरी क्यों। तो सबसे पहला इसका आंसर है कि mercury is the densest liquid, इससे ज़्यादा डेंसिटी वाला कोई लिक्विड नहीं। अगर डेंसिटी बहुत ज़्यादा होने की वजह से हाइट बहुत कम मिलती है, और इतनी हाइट का हम ट्यूब बनाने में समर्थ हैं, ज़्यादा हाइट का बनाने से उसको फिर ठीक से रखना ही मुश्किल हो जाएगा, समझ रहे हैं। और दूसरी बात कि ये ओपेक है, क्या है, अब ओपेक है, ग्लास के अंदर वो ओपेक है तो वो लाइट को पास नहीं करने देता है, तो रीडिंग को हम समझ पाएंगे ना। अगर वो ओपेक नहीं होता तो वो देख ही नहीं पाते। अगर ट्रांसपेरेंट हो जाए, जैसे हवा को हम देख नहीं पा रहे क्योंकि हवा इज ट्रांसपेरेंट, उसी तरह से अगर हम पानी ले लें तो पानी पूरी तरह तो ट्रांसपेरेंट नहीं होता है, नो जो नॉर्मल वाटर्स लेते हैं हम लोग, लेकिन डिस्टिल्ड वाटर है तो ट्रांसपेरेंट होगा। तो जो वाटर लेते हैं तो उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, हम उसको देख ही नहीं पाते, तो रीडिंग कैसे लेते हैं। ओपेक होता है या आप कहें कि शाइनिंग होता है, है ना। थर्ड नंबर, ये वेपोराइज नहीं होता। क्या नहीं होता? वेपोराइज का स्पेलिंग देख लीजिएगा, वेपर तो ये ऐसा होता है, वेपोराइज ऐसा होना चाहिए। वेपोराइज होने से क्या हो जाता, मान लेते हैं आपने उसमें कॉलम में वो जो ट्यूब है उसमें क्या डाला, मरकरी, उसको उंडेल दिया, मतलब उसको प्लाट दिया। प्लाटना कैसे समझ रहे हैं ना, आपको उसको बंद करके अंदर डालना है, उससे वैक्यूम क्रिएट होना चाहिए वहां पे, ठीक है। तो क्या होगा, और सब मटेरियल जैसे पानी है तो पानी वेपोराइज होके वो जहां वैक्यूम बनता है, जिसको हम जहां प्रेशर जीरो माने हैं, वहां पे क्या आ जाएगा आपका, वहां पे कुछ मटे कुछ कुछ मॉलिक्यूल्स चले जाएंगे, जिससे कुछ प्रेशर मिलेगा, जो रीडिंग हम सोच रहे हैं वो नहीं आएगा। ऊपर से जितनी हाइट होनी चाहिए उसमें कमी भी आ जाएगी। क्लियर हो रहा है? रीजन क्या है कि वो जो वेपर का प्रेशर है वो उसको दबाएगा।
क्लियर है? तो ये सब कारण हैं। आपकी किताब में कुछ और कारण हैं तो देख लेंगे। उसके बाद सवाल यह है कि वाई नॉट वाटर, क्योंकि इस्तेमाल तो वाटर हम कर सकते हैं, क्योंकि वाटर बहुत ही ज़्यादा हमको आराम से मिलेगा, मरकरी तो इतनी इतने आराम से नहीं मिलेगा जितना वाटर से मिल जाए। तो वाटर क्यों नहीं ले रहे हैं? तो वाटर की डेंसिटी बहुत कम है, low density. The problem is, the main problem is that low density. तो अब जो हमारा पी नॉट होगा क्या होगा बताइए? वो सब वेपोराइजेशन वगैरह के बारे में अगर हम उसको इग्नोर भी करें तो आप देखिए क्या होगा। अगर हम सब कुछ, तो रो जी एच, रो कितना लेंगे वाटर का, 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, जी टेन ले लेते हैं अप्रॉक्सीमेटली, तो हाइट निकल जाएगा। और यहाँ पी नॉट हमारा ऑलरेडी निकला हुआ है 1.01 into ten raise to the power of five. तो इसको सॉल्व करेंगे अगर तो ये हो जाएगा 101, कितना ज़ीरो, एक दो तीन है ना, और यहाँ पे हमारा एक दो तीन चार एच, तीन ज़ीरो तीन ज़ीरो क्या हो गया कैंसिल, तो हाइट आया हमारा 10.1 मीटर। अब बताइए हमको एटलीस्ट 11 मीटर का एक ट्यूब लेना पड़ेगा, नहीं तो इनसफिशियंट लेंथ हो जाएगा ना। तो आप खुद बताइए कि इतना बड़ा ट्यूब लेके मेजरमेंट करना हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से हम वाटर नहीं लेते। सेकंड क्या है, ट्रांसपेरेंट है ये। अब ट्रांसपेरेंट है तो रीडिंग लेना बड़ा मुश्किल है, कैसे लीजिएगा, देख ही नहीं पाएंगे हम, बड़ा क्या मुमकिन ही नहीं है। अगर ट्रांसपेरेंट है तो देख कैसे पाएंगे कि कहाँ तक वो हाइट पहुंची उसकी। और ये वेपोराइज भी हो जाता है, वेपोराइज हो सकता है, नहीं भी हो तो डिफिकल्टी बहुत ज़्यादा, बहुत प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन वेपोराइज होने का भी खतरा है। मरकरी में ये खतरा नहीं है, किसमें खतरा नहीं है, मरकरी में ये खतरा नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये सब बातें आप समझ गए। अब आप अगर पढ़ेंगे अच्छे से, आप कैसे पढ़ेंगे देखिए, आप किताब भी पढ़ लेंगे। Measurement of Atmospheric Pressure, इसमें बताया कि जो इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम Atmospheric Pressure मेज़र करते हैं उसको हम Barometer कहते हैं। उसमें जो लिक्विड इस्तेमाल किए, जिसमें हम अभी इस्तेमाल किए क्या, मरकरी, उसको हम बोलते हैं Barometric Liquid. ओके, उसके बाद Barometric Liquid की प्रॉपर्टीज़ क्या होनी चाहिए, इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, क्यों होनी चाहिए सारा डिस्कस मैंने कर दिया। वेपर प्रेशर का इशू नहीं आना चाहिए और प्योर फॉर्म में होना चाहिए, प्योर फॉर्म में तो होना ही चाहिए। अगर आप मरकरी भी लें, इसमें कुछ गंदगी आ जाए तो इसकी डेंसिटी तो कम हो जाएगी ना, क्योंकि सबसे ज़्यादा डेंसिटी वाला जो लिक्विड है यही है। इसमें अगर कोई दूसरी लिक्विड मिक्स हो जाए तो इसमें इम्प्योरिटी आ जाएगी, डेंसिटी घट जाएगी, तो हाइट बढ़ जाएगी, तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगा। The liquid should be opaque, opaque होना चाहिए, बता दिया। The liquid should not stick to the walls, और इसमें खूबी ये बात है, खूबी है कि ये जो मरकरी है वो वॉल में चिपकता नहीं है, तो इसका भी ख्याल रखना है। तो इन सारे प्रॉपर्टीज़ को सबसे ज़्यादा सेटिस्फाई जो करता है वो कौन करता है, मिस्टर मरकरी। ओके, उसके बाद Simple Barometer को बढ़िया से बताया है, उम्मीद है कि आप समझ जाएंगे, है ना। अब नेक्स्ट बात है जो डिस्कस करनी है, आप किताब से पढ़िएगा, ठीक है। मैंने मेन बातें डिस्कस कर दी, मैंने बोला था कंक्लूड करेंगे किताब से, है ना। इसमें कुछ बातें हैं, वो क्या बातें हैं देखिए, यह है factors affecting the barometer height, factors affecting the barometric height. किताब ज़रूर पढ़ें आप, ठीक है, नहीं तो फिर आप बेवकूफ़ हो जाएंगे। वैसे पढ़ाई नहीं करनी है कि बस लेक्चर देखना है, हो गया, ठीक है। सबसे पहला जो फैक्टर है वो डिपेंड करता है moisture in the mercury. Mercury में अगर गलती से मॉइस्चर आ जाए, जैसे वाटर का वेपर आ जाए या अल्कोहल आ जाए, तो ये वेपोराइज होके वैक्यूम में चला जाएगा और वैक्यूम में जो प्रेशर हम ज़ीरो माने थे अब वो ज़ीरो नहीं होगा, तो कुछ हाइट डिक्रीज हो जाएगा, कुछ हाइट डिक्रीज हो जाएगा। जो हमारा प्रेशर था पी नॉट है ना, ये पी नॉट कैसे मिलेगा? जो Atmospheric Pressure है हमारा वो कैसे मिलता था? पी मतलब हम ज़ीरो माने थे तो अब ज़ीरो नहीं होके वेपर प्रेशर होगा प्लस रो जी एच। ये रो जी एच किसकी वजह से? उस लिक्विड के हाइट के कॉलम की वजह से, ठीक है। तो ये कैसे मिलेगा? P naught minus rho g H. तो ट्रू Atmospheric Pressure को वो जो हम नीचे आए उससे घटाने से जो रिजल्ट आएगा वो आएगा पीवी। पहले ज़ीरो आ रहा था क्योंकि वेपर था नहीं, तो वेपर प्रेशर ऐसे मिलता है, ठीक है। अब दूसरा हो सकता है डिजॉल्व इम्प्यूरिटीज। अब खुद बताइए, इम्प्यूरिटी अगर कोई भी गंदगी दूसरा लिक्विड अगर इसमें इंटर हो जाए तो इफेक्टिव जो डेंसिटी है किसकी? मरकरी की। मरकरी तो रहा नहीं और चूंकि इम्प्यूरिटी मिल गया तो मरकरी में कुछ गंदगी आ गई तो इफेक्टिव हाइट भी बढ़ जाएगी, ठीक है। थर्ड नंबर Atmospheric टेम्परेचर। तो टेम्परेचर के बढ़ने से भी हमारा प्रेशर डिक्रीज होता है, ये तो कोई बात नहीं हुई, तो फिर हाइट बढ़ जाएगा, ये तो नॉर्मल बात है, ठीक है। लास्ट है हमारा ह्यूमिडिटी, चौथा नंबर, वो height from sea level. Height from sea level simple सी बात है, हाइट अगर बढ़ेगा तो एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है वो तो घटेगा, तो जब घटेगा, समझ रहे हैं, तो हाइट हाइट मतलब प्रेशर घटेगा तो जो लिक्विड का जो हाइट है वो भी घटेगा, क्योंकि लिक्विड का हाइट से ही हम मेजर कर रहे हैं किसको, Atmospheric Pressure को। तीसरी लास्ट बात ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी में कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को, है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, याद रखना। जो ह्यूमिड एयर होता है और जो ड्राई एयर होता है, है ना, जो हमारा ड्राई एयर है और जो हमारा ह्यूमिड एयर है, ह्यूमिड एयर की डेंसिटी कम होती है और ड्राई एयर की डेंसिटी ज़्यादा होती है। बहुत बच्चों को लगता है कि सर अगर उसमें पानी के पार्टिकल्स मिल जाएं तो उसकी डेंसिटी बढ़ जानी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप एयर के मॉलिक्यूल्स की बात करें तो उसमें नाइट्रोजन भरे भरे पड़े हैं, तो ये होता है उनतीस ग्राम पर मोल, केमिस्ट्री आ गया है ना। और अगर आप पानी मान लेते हैं छः, है ना, ये उनतीस ग्राम पर मोल है, अगर ये हट के इसमें पानी आ जाए एच टू ओ, तो एच टू ओ का आप खुद सोचें क्या होगा, दो है ना, प्लस ऑक्सीजन का कितना सोलह, तो सोलह और दो कितना अठारह, तो अठारह ग्राम पर मोल। ऐसे नॉर्मली कितना है उनतीस ग्राम पर मोल और ये अठारह ग्राम पर मोल है। तो ये जो मिक्स हो रहा है जो चीज़ है ना, वो तो उसके इफेक्टिव डेंसिटी को क्या कर रहा है, कम कर रहा है ना। तो आप नहीं जाने सम, नहीं समझ आ रहा है इसको छोड़िए, बस याद रख लीजिए ह्यूमिड एयर की डेंसिटी जो ड्राई एयर है, नॉर्मल एयर है, उससे कम होती है। तो डेंसिटी कम हो जाए, अगर ह्यूमिडिटी की बात करें तो डेंसिटी क्या हो जाएगी और कम हो जाएगा, और डेंसिटी कम होने से फिर जो हाइट है मरकरी के कॉलम का वो बढ़ जाएगा। तो ये सारी बातें। अब अगर बात करें डिसएडवांटेजेस की, तो आपकी किताब में अच्छे से लिखा हुआ है और मैंने डिस्कस भी कर दिया कि the surface of mercury in the trough, trough वही जो जिसमें कंटेनर में रखा हुआ था बड़ा सा, does not always coincide with zero of the scale. जो नीचे जो जीरो है वो अगर आप देखेंगे, वो जो मैंने बनाया था ये वाला था, है ना, और ये था ऐसे उंडेला हुआ था, यहाँ पे जो स्केल है यहाँ पे ज़ीरो बना हुआ होता है, लेकिन ये तो ऊपर नीचे हो सकता है ना, इसकी हाइट बढ़ेगी घटेगी, तो एग्जैक्टली जो ज़ीरो लेवल है ये इसके सरफेस को कोइंसाइड कभी-कभी नहीं करता है, जिसकी वजह से एरर आ जाता है। ठीक है, मतलब जो ज़ीरो जहाँ पे है वो ज़ीरो सरफेस के साथ कांटेक्ट में होना चाहिए, तो कभी डूब जाता है कभी हवा में चला जाता है, वो एग्जैक्टली कहाँ होना चाहिए, सरफेस में। लेकिन अगर स्केल में ही प्रॉब्लम है, जैसे आप घड़ी इस्तेमाल करते हैं, घड़ी में जहाँ बारह बजा, बारह ही घसक के अगर एक में चला जाए तो घड़ी एक्चुअल में जो सही टाइम बताने के बावजूद भी गलत होगा, क्योंकि कैलिब्रेशन में गलती आ जाएगी। समझ पा रहे हैं? तो जहाँ जो लिखा हुआ होना चाहिए वो वहीं पे होना, सरफेस में ही लगा हुआ होना चाहिए, बट ऐसा होना कोई ज़रूरी नहीं है, कभी कभी गलती हो जाती है। ठीक है, और it is not convenient to move the simple barometer इतना हैवी होता है, मतलब हैवी बोलो या समझो बहुत ही नाजुक होता है, जो कि उसमें ग्लास इस्तेमाल होता है, ग्लास का ट्यूब वगैरह, तो इसको इधर से उधर करना बड़ा मुश्किल होता है। ठीक है, ये एयर में एक्सपोज्ड होता है तो जिसकी वजह से पॉल्यूटेड भी हो सकता है, पॉल्यूशन मतलब बाहर की चीज़ें भी आके मिक्स हो सकती हैं। इसका कोई प्रोटेक्शन ग्लास ट्यूब का नहीं होता है, ब्रेक होने का खतरा है, मतलब टूट भी सकता है वो, है ना। Without proper support difficult to keep the glass tube in, मतलब वर्टिकल पोजीशन में रखने के लिए ग्लास ट्यूब को बहुत मेहनत करनी पड़ती है, है ना, बहुत मुश्किल से उसको हम वर्टिकली खड़ा रखते हैं। ये सारी चीज़ें हैं कमियां। ठीक, तो उम्मीद कर रहे हैं कि आप बातें समझें। एक क्वेश्चन मैं समझा देता हूं आपको, है ना। क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन से आपको एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। जैसे सवाल है, है ना, हम लोग तो ये जानते हैं, तो क्या लेते हैं हम लोग बताइए, वर्टिकल हाइट समझे। अगर मान लेते हैं कि गलती से हमने ऐसा कर दिया, है ना, कोई पॉइंट छूट जाए तो मुझे कमेंट करें, है ना, तो हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। और ये जो हाइट पहुंची, ये हाइट ये कितना है, 50 सेंटीमीटर, और ये कुछ मिला होगा, मान लेते हैं कुछ एंगल वगैरह कुछ नहीं ले रहे हैं, और ये हमारा थोड़ा ज़्यादा है 70 सेंटीमीटर। ठीक है, तो सवाल है ये हाइट यहाँ से कितना 50 सेंटीमीटर और ये कितना 70 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन में निकालना है कि Barometer का रीडिंग कितना होगा।
मतलब प्रेशर कितना होगा। तो मरकरी यहाँ पे, इसके अंदर क्या हमारा वही मरकरी। तो आपको ख्याल में रखना है कि हाइट कभी भी स्लैंट वाला नहीं लेंगे आप, जो हाइट वर्टिकल वाला है वही लेना है। तो आप जो मेज़र कर सकते हैं यहाँ पे कौन सा वाला मेज़र करेंगे, आपका कैलिब्रेशन किस में रहता है, इसमें ना लिखा हुआ है ऐसे ऐसे क्या हो रहता है। लेकिन जब भी आप अगर थोड़ा सा टेढ़ा कर दें, मतलब टेढ़ा अगर ये ट्यूब गिर जाए तो आप ये हाइट लेने में आपको बहुत दिक्कत होगी। यहाँ कुछ एंगल बनेगा तो इस एंगल के हिसाब से फिर कंपोनेंट निकालना पड़ेगा, साइन और कॉस लगाना पड़ेगा। लेकिन आपको तब भी ख्याल रखना है, कॉन्सेप्ट ये है कि हाइट कौन सी लेनी है, ये वाली हाइट नहीं लेनी है, हाइट कौन सी लेनी है, वर्टिकल वाली। तो जब आप प्रेशर निकालेंगे, रो जी एच लिखेंगे, तो रो तो हमारा वही तेरह हज़ार छः सौ किलोग्राम पर मीटर क्यूब, जी हमारा दस है मान लो, और हाइट सेवेंटी नहीं लेना, क्या लेना फिफ्टी, ये मैं बताने वाला था। उसके बाद जो आंसर आएगा आ जाएगा। क्लियर है? तो जब भी ट्यूब क्या हो जाए, टेढ़ा हो जाए, तो कौन सी हाइट लेनी है, स्लैंट वाली नहीं, मतलब टेढ़ी वाली नहीं, कौन सी वाली लेनी है, वर्टिकल वाली। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात थी, मैंने डिस्कस कर दिया। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको बड़ा मज़ा आया होगा, बहुत दिनों बाद में आया है ना इस चैप्टर को लेके, क्योंकि मुझे बहुत काफ़ी तैयारी करनी पड़ती है। तो एक इंपॉर्टेंट बात और भी, इन सारी चीज़ों को चलाने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, आप समझना। डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आप बात समझ जाएंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.